बूर्णिंग इस्टुडेंट्स इस्टुडेंट्स चैप्टा नंबर थ्री क्लासिपिकेशन अफ एलिमेंट एंड प्रियोडिसेटी इन प्रॉपर्टीज लास्ट लेक्चर में मैं आप से डिस्कॉस कर चुका हूँ निव लेंड ऑक्टेव लौ दोगने ट्रेड लौ एं सबसे पहले समझना होगा याद होगा इस तरह कुछ स्ट्रक्चर होता है तो अगर ही एटम है तो यह आपको आपको याद होगा नूक्लियस नूक्लियस यह आउटर्मोस्ट सेल और यह आपके नूक्लियाई Yay के बात होगा ऐसे डिकलियाई Bestow atom and outermost cell of atom किसी भी atom के nucleus से outermost cell की distance जो होगी बेटा उसे क्या कहेंगे आप atomic radii ध्यान लखिएगा ठीक है किसी भी atom के nuclei से outer most cell की distance होगी उसको क्या कहेंगे आप atomic radii okay atomic radii complete होने के बाद अब discuss कर लेते हैं atomic radii atomic atomic radii कौन कौन सी है like as metallic radii kovalent radii wonder walls radii okay ध्यान लखिएगा अब हम दिस्वरत है metallic radii metallic radii discuss करने से पहले हमें metal का structure बता होना चाहिए अब metal के atoms कैसे होते हैं बटा closely packed होते हैं like as बटा इस तरह से कुछ metals का structure होता है na metals के particle इस तरह से होते हैं सो जब metals के particle structure होते हैं तो हमें एक एक एटम की radii confirm करने हैं तो उसको confirm करने के लिए हम क्या करते हैं कि एक पेर उठा लेते हैं कि इन दोनों atoms के nuclei की distance का जो हाफ होगा वो क्या होगा इस atom की क्या होगी metallic radii same as covalent radii अब covalent radii कैसा होता है covalent में क्या होते हैं electrons की sharing होती है sharing means उनका structure कैसा होता है कुछ इस टाइप में metallic radii का structure कुछ stack का होगा जिसमें क्या होता है यह पार्ट जो आपका बताता है कि उनके बीच क्या हो electrons की sharing हुई है so covalent radii के लिए क्या है कि दोनों atoms की भाई है दोनों atoms के nuclei की बीच की distance का हाफ दोनों atoms की nuclei की बीच की distance का हाफ जो आपका क्या होगा covalent radii ओके नेक्स टम वंडर वॉल्स अब वंडर वॉल्स जो है हमें याद होगा 10th class में साथ आपने पढ़ा हो physics में कि एक attraction force है chemistry के टर्म में interaction force बोलते हैं interaction forces में क्या है कि कोई भी atom में एक दूशर से क्या होता है बस एक किसी force के थूँ या attraction force के थूँ अटेक्स होते हैं ठीक है तो उसमें क्या है जब two atoms किसी interaction force के थूँ अटेच है किसी भी interaction force के थूँ अटेच है तो उन atoms के बीच की distance का हाफ उन दोनों atoms की बीच की distance का याने कि center की बीच की distance का जो हाफ होगा वो क्या होगा बॉंडर वॉल रेडियाई आपका को कि में भी आप लोग इस टॉप पे को समझ गया होंगे अटामिक रेडियाई क्या है किसी भी atom में center से outermost cell के distance जो होगी वह आपके क्या होगी अटामिक रेडियाई के जो टाइप्स हैं metallic, covalent and wonderwall metallic रेडियाई में क्या है उसके closely packed दोने वेस टू एटम्स को consider करते हैं तू एटम्स में क्या है center के बीच की distance का जो हाफ होगा वो आपका metallic रेडियाई कोबलेंट रेडियाई तू उसमें क्या होता है electrons की sharing के विज़े से काफी अस तक पार्ट एक दुछ से shared हो जाता है इसमें उस ताइम पर कोबलेंट रेडियाई में क्या होता है कि दोनों एटम्स के centers की distance का हाफ जो आपका होगा वो क्या हो क्या हो कोबलेंट रेडियाई वॉंडर वाल क्या interaction फोर्स या attraction फोर्स इसमें क्या होता है तू जो दो एटम्स एक दूसरे प्लोज़े एट्रेक्शन फोर्स थू बॉंडेड है उसमें क्या है कि centers की बीच की distance का जो हाफ होगा वो आपका क्या होगा वॉंडर वाल्स रेड टेविल में variation यह किस तरह से रिप्रेजेंट करता है वो देखना है अब किस तरह दिखाएगा नंबर वन periods में and number two groups में अब periods में क्या होगा देखो अगर समझा जाए तो like as बोरॉन कारवन नाइट्रोजन मिसम समस्ते हैं बोरॉन कारवन नाइट्रोजन बोरॉन में क्या होगा टू कॉमा 3 टू कॉमा 4 टू कॉमा 5 अगर ध्यान से देखा जाए तो आपको स्ट्रक्चर आफ एकममे में समझाया था कि यह जो आपके numbers होते हैं यह orbits को represent करते हैं iosmet kitnे of its कितनी खुआ जुआ जेखे थो लास्ट आविट में 3 एलेक्रांट लास्ट झालीट में 5 एलेक्रांट या कि क्या है हमारे पास सर्किल भी ऑच्वता ही है बट इलेक्ट्रॉन्ज की जो नंबर सें वह बढ़त जा रहे आप इलेक्ट्रॉन्स के नंबर बढ़ रहे तो इपीन कि होगा उनके वीच फोर्स ऑपका अट्रक्सन भी जादा लगेगा जिसके वेश से क्या होगा उनका साइड जो है जो इसके अपने लेक्टरों ने बढ़ते रहते रहते हैं वैसे उसका attraction force बढ़ता है तो उनके वीच क्या होता है उसका size भी छोटा होता होता है it means periods में left to right जाने पर ये left to right है आपका okay 13, 14, 15 ते आपका ये represent होई रहा होगा ठीक है sorry 15, 16, 13, 14 अब क्या करना है हमें periods में clear हो गया है कि left to right जाने पर आपका atomic radii decrease हो रही है अब groups की बात करते हैं ग्रूप में क्या रहा है एक्जांपल में lithium sodium potassium lithium में आएगा two one sodium two eight one two eight eight one बटा आपको इससे clear जाना चाहिए देखिए ध्यान से यहां और्विट कितने हैं two यहां और्विट three and next वाल है four orbits और्विट्स का जो numbers है वो बढ़ रहा है जब orbits का number बढ़ रहा है तो distance clear है जैसे lithium की बात करते हैं तो lithium का structure इतना है sodium की बात करेंगे तो sodium का structure कितना होगा यह रहा potassium में और बढ़ेगा चीजिसी बात हो रही है potassium में 19 1, 2, lithium के लिए 1, 1, 2, 3 2 orbits lithium के लिए 2 and 1 तो ध्यान लखिएगा हमने अभी आप्स क्या का जितना distance close होगा उतना क्या होगा रडियाई कम होगी और जितनी डिस्टैंस ज्यादा होगी इतनी बढ़ी होगी इसमें किलियर संग में यहां distance कितनी है आपके पास 2 orbits sodium में एक orbit और बढ़ेगे distance और बढ़ेगे सपोज इसके distance अगर 2 है तो यह 2 कितना होगा यहां केतना है और 2 2 4 और 2 6 के लिएर सा हो रहा है यहां पर तो तो फोर टू-6 एंडू-8 ठीक है तो ध्यान दखिएगा कि groups में टॉप टू-bottom groups में टॉप टू-bottom जाने पर आपकी atomic radii increase okay thank you class okay class last lecture में हम लोगे डिसक्स किया था atomic radii now we are discussed about the ionic radii अब ionic radii में जो focus करना है वो यह कि ions आपके कौन-कौन से कैटाइन एंड एन एन ठीक है तो वे डिसक्स्ट रवाट कैटाइन एंड एन अब आइन के डिया ही क्या है आइन के बीच की distance का half like as NaCl इसको जब ब्रेक करते हैं तो आपको क्या मिलता है एन ए पॉस्टेप प्लस Cl negative अगर इनके nucleus को draw किया जाए यह आपका रहा है तो ions के nucleus की बीच की distance का जो हाफ होगा वह आपका क्या होगा आइनक लेडियाई ओके अब कैटाइन का सपोस्ट एग्जामपल यहीं लेते सोडियम एने एने पॉस्टेप कैटाइन की सी बात है अगर इसका जो नीट्रल एटम है या पैरेंट्स एटम है वो देखा जाए तो क्या है एने एने पॉ टैं लोक्ट्रोंज इसके पास डिमेन है ट्रॉ एट बन अगर आपन लास्ट अलेक्शर देखा है तो आप लोग इस कॉन्पिकेसिन समझ गए होंगी किसका साइज बढ़ा होगा और किसका साइज छोटा होगा अब यहाँ कितने orbits है 2 यहाँ कितने orbits है आपके पास 3 तो orbits बढ़ने पर क्या होती है distance आपकी बढ़ जाती है जब distance बढ़ रही है तो clear सी बात है आपका कि इसमें क्या होगा size इसका draw करते है suppose 2 and 8 suppose यहाँ distance 2 and 2 कितना हो जाएगा बिटा 4 सोडियम एटम का अगरम draw करते हैं देखते हैं यहाँ पे orbits कि strength अगरम count करें तो कितना हो जाएगा बिटा 2, 2, 4 and 2, 6 clear हो रहा है कि कि दोनों में किसका atom size बढ़ा है parent size दियान लखिएगा आइनिक रेडियाई में क्या होता है जो cation होता है cation का radii cation की radii उसके parents atom से कैसी होती है छोटी smaller दियान लखिएगा इस बात को अब anion की बात करते हैं anion में क्या है हमारे पास c l ठीक है parents atom 17 यहाँ एक electron उसने gain किया है तो कितना जाएगा 18 2, 8 8 और यहाँ क्या जाएगा 2, 8 7 ओके so orbit same अब यहाँ clear हो रहा है किसका atom size बढ़ा होगा chlorine का ठीक है ध्यान लखिएगा इस चीज को कि आप जब electrons की concentration करते हैं तो आप orbits की counting और उसमें present electrons को जरूर चेक कीजिए लाइक एस यह katein है तो 2, 8 और यह 2, 8, 1 यहाँ पे 2 orbits यहाँ पर आपकर 3 orbits ध्यान लखिएगा orbits को आप जरूर चेक कीजिए ओके आने के लेड़ी है complete होने के बाद next topic next topic balance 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 के लिए हमें जो आपको याद होना चाहिए कि suppose किसी भी गृूप में या किसी भी पिरेड में जब बैलेंसी काउंट करना है या balance क्लियर करना है कि किस एटम की कितनी है increase हो रही decrease हो रही है तो उस्से पहले में electronic configuration क्लियर होना चाहिए लागेस चेक करते है बोरान एंड कार्बन फाइव शिक्स वन एस्टू तो एस्टू तूपी वन वन एस्टू तूएस्टू तूपी तूपी तू इट मीज तू कॉमा थ्वी एंड तू कॉमा तूपी balance बैलेंजी क्या होता है वेटा? या आपको नाइंध गलास में clear किया था 10 में भी आपको clear किया था और अगर 4 है या 4 से नीचे है तो उसे हम touch नहीं करते है यहाँ कितना है वेटा? 4 तो हमेसे बिल्कुल भी touch नहीं करना है यहां 3 है अब ध्यान से देखा जाए तो यह आपका 15 गुरुप को रिप्रिजेंट करता है और यह 16 गुरुप को इट मींस अगर गुरुप में लैप टू रैट जाते हैं तो आपकी रेडिया ही क्या हो रही है इंक्रीज हो रही है बट अब इसके बाद जो आता है वो क्या आपका नाइटरोजन 17 गुरुप जब उसको ब्रेक करते हैं 2,5 अब यहां मैंने क्या कहता है 8 से अगर ज़्यादा होता तो मैं क्या करना है उसे सब्स्ट्रेक्ट करना होता है तो 8 माइनस 5 कितना हो जागा 3 बैलेंसी क्या होई यहां पर अगर डिक्रीज इट मेंस 15, 16, 17 पर आते हैं हमारी बैलेंसी क्या होई डिक्रीज यहां पर मैं फोकस यह करना है देखिए 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 0 इस तरह से आपकी बैलेंस चलती है लाइक एस आपका लीथियम, बेरिलियम, बोरोन, कारवन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, एंड नियू यह आपका कौन सा अगर देखा जाए तो पीरेड नमबर कौन सा है यह आपका थर्ड है तो थर्ड पीरेड में हम क्लियर कर लेते हैं देखिए कि पीरेड में left to right जाने पर क्या हो रहा है, gradually increase हो रहा है increase हो के, फिर decrease मतलब आपको क्या करना है, 1 से लेकर 4 तक increase होगा और फिर 4 से आपका, फिर decrease होना चाट जाएगा 0 तर फिर 1, 2, 3, 4 फिर 3, 2, 1, 0 ज्यान रखिएगा, यह आपका पीरेड में लेकिन ग्रूप्स में अगर बात करते हैं जैसे लीथियम सोडियम पोटैसियम, सो क्या हो जाएगा 2, 1 2, 8, 1 2, 8, 1 2, 8, 1 यहाँ पर आउटर्मोश सेल में क्या है बिटा 1 इलेक्ट्रोन है, सभी में ग्रूप्स में, it means किसी भी ग्रूप में आउटर्मोश सेल के जो इलेक्ट्रोन होते हैं वही उसके क्या होए, बैलेंसी को रिप्रजैंट करते हैं, ओके थैंक्यो ग्लास